ED जो देश की सबसे ताकतवर जांच एजेंसी के रूप में आप सबके सामने प्रस्तुत की जाती है, वो किस तरह से जांच करती है, किस तरह से लोगों को प्रताड़ित करती है, किस तरह से उनके परिवारों को प्रताड़ित करती है, और तो और जिसके कारण आज मैं ये पीसी कर रहा हूं, एक व्यक्ति को कहा गया तेरी बेटी कॉलेज कैसे जाएगी हम देखेंगे। बेटी को धमकी, पत्नी को धमकी, बूढ़े मां बाप को धमकी, मारना पीटना प्रताड़ित करना और उसके बाद जबरन बयान लेना। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये न्यायालय के सामने उन लोगों के बयान हैं जिनसे जबरन मारपीट करके उनके परिवारों को धमकी देकर उनसे बयान लिया गया। और मैं एक एक करके नाम पढ़ रहा हूं। ये पहला नाम है चंदन रेड्डी का। ये चंदन रेड्डी हाई कोर्ट में पिटीशन करते हैं, माननीय उच्च न्यायालय में याचिका दाखिल करके ये बताते हैं कि ED ने इनको मारा, इनको पीटा, इनके परिवार को धमकी दी और कहा जैसा हम कहते हैं वैसा लिख, वरना तेरे परिवार का वो अंजाम करेंगे तो कहीं मुंह दिखाने लायक नहीं रहेगा। ये सारी बातें इसने लिखी और इतना ही नहीं, इस चंदन रेड्डी को इतना पीटा गया, इतना मारा गया, इतना मारा गया कि इसके दोनों कान के पर्दे फट गए, दोनों कान के पर्दे फट गए। मार मार के, प्रताड़ित करके, ED का जो हिटलर शाही का गैस चैम्बर है मैं कहूंगा, वहां पर थर्ड डिग्री टॉर्चर इस व्यक्ति को देकर जबरन इससे साइन कराया गया। और उसके बाद जब यह व्यक्ति कोर्ट में जाता है तो अपने सारे दुखड़े माननीय न्यायालय के सामने इसने बयान, कैसे इसका बयान लिया गया ED में, कैसे इसका बयान लिया गया ED के अंदर। और ये इस व्यक्ति की डॉक्टरी जांच है, जो डॉक्टरी जांच की कॉपी मैं अभी आपको दूंगा। ये दोनों डॉक्टरी जांच ये कहती है कि चंदन रेड्डी को मार मार के उसके कान के पर्दे फाड़ दिए गए, उसको सुनाई नहीं दे रहा है। ये डॉक्टरी की जांच आपको देता हूं। ऐसे कर रही ED इन्वेस्टिगेशन। पहला आदमी चंदन रेड्डी, दूसरा अरुण पिल्लई। अरुण पिल्लई वो शख्स है जिसकी पत्नी को, बेटी को, परिवार को धमकाया गया, डराया गया। ED ने बयान लिया और बयान लेने के बाद यह शख्स कहता है, न्यायालय में लिखकर देता है, माननीय न्यायालय के सामने कहता है, मुझसे जबरन झूठा बयान ED ने लिया, मुझसे जबरन झूठा बयान ED ने लिया। अरुण पिल्लई। तीसरा व्यक्ति समीर महेंद्रू। समीर महेंद्रू, इसकी पत्नी को बुलाकर गिरफ्तार करके रखा गया, धमकाया गया, डराया गया, परिवार को प्रताड़ित किया गया, झूठा और जबरन बयान ED के द्वारा लिया गया। ED ने झूठा और जबरन बयान समीर महेंद्रू से लिया।
और इसने किसी और के सामने नहीं, माननीय न्यायालय के सामने, माननीय न्यायालय के सामने समीर महेंद्रू ने लिख कर दिया कि जज साहब, हमसे तो जबरन झूठा बयान लिया गया। समीर महेंद्रू। तीसरा नाम भूस, चौथा नाम भूषण बेलगावी। भूषण बेलगावी, इस व्यक्ति से भी ED ने प्रताड़ित करके झूठा जबरन बयान लिया और इसने किसी और को नहीं, जज साहब को जाके कहा, न्यायाधीश महोदय, माननीय न्यायालय, हमारी रक्षा कीजिए, हमसे ED ने झूठा जबरन गलत बयान लिया। पांचवा नाम मनास्वामी प्रभु ने, मनास्वामी प्रभु ने, इससे भी ED ने जबरन झूठा जबरदस्ती का बयान लिया और बाद में इसने भी न्यायालय को लिख के दिया, किसी और को नहीं। ध्यान दीजिएगा मेरी बात को, माननीय न्यायालय को लिख कर दिया कि न्यायाधीश महोदय, जज साहब, मुझसे ED वालों ने जबरन झूठा जबरदस्ती प्रताड़ित करके बयान लिया। छठवां नाम राघव रेड्डी, ये राघव रेड्डी छठवां नाम, राघव रेड्डी, इसने न्यायालय के सामने जाकर कहा कि न्यायाधीश महोदय, हमको तो दबाव बनाया जा रहा है राजनीतिक नेताओं के नाम लेने के लिए, हम पर दबाव बनाया जा रहा है राजनीतिक नेताओं के नाम लेने के लिए। मैं पूछना चाहता हूं, किसके इशारे पर ED काम कर रही है? किसके दबाव पर ED काम कर रही है? किसके डायरेक्शन पर ED काम कर रही है? क्योंकि एक बहुत चौंकाने वाली बात इनके हाई कोर्ट के पिटीशन में लिखी हुई है चंदन रेड्डी के। क्या कह रहे हैं ये? कह रहे साहब, ED के अधिकारियों ने तो मारा पीटा, कान के पर्दे फट गए, वहां कुछ ऐसे भी लोग थे जिन्होंने हमको मारा पीटा, जिनको जो ED के ऑफिशियल्स भी नहीं थे। ऐसे लोग थे जो ED के अधिकारी नहीं थे, उन्होंने भी हमारे साथ मारपीट की। कौन से लोग हैं? किस पार्टी के गुंडे ED के दफ्तर में जाके लोगों के साथ मारपीट कर रहे हैं? कौन से लोग हैं जो ED के दफ्तर में जाते हैं, पूछताछ करते हैं, मारपीट करते हैं और जबरन बयान लिखवाते हैं? इसका खुलासा होना चाहिए। माननीय हाई कोर्ट के सामने यह याचिका पड़ी है। इसके साथ साथ मनीष सिसोदिया जी के पीएस रिंकू, आप जानते हैं कानून में नियम है, किसी को भी बुलाओ, नोटिस दो, पूछताछ करो, कैमरे में पूछताछ करो और सारी जानकारी ऑन पेपर रखो। ED हवाई डिपार्टमेंट हो गया है। फोन करता है, बुलाता, आजा, बैठ इतने घंटे, जा घर जा, फिर आजा, बैठ सुबह से शाम तक, फिर घर जा।
आप गुंडागर्दी करके, धमका के, डरा के, कान के पर्दे फाड़ के, तेरी बेटी कॉलेज कैसे जाएगी, इस तरह का बयान देके जाँच कर रहे हो, इस तरह का बयान देके जाँच कर रहे हो। मैं देश के प्रधानमंत्री से पूछना चाहता हूँ, आपने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा दिया है, बेटियों के नाम पर धमकी दी जाएगी तो कोई आदमी तो अपने प्राण भी दे सकता है, कागज पे दस्तखत करना तो बहुत दूर की बात है। लड़ना है तो सामने सामने लड़ो, कायरों की तरह बेटी का, पत्नी का, परिवार का सहारा लेके मत लड़ो, सामने सामने लड़ो, जो भी लड़ाई करनी है सामने सामने करो। और आपको याद होगा, देश की पार्लियामेंट में, देश की संसद में मैंने ये सारे विषय सिलसिलेवार करके एक एक मुद्दा उठाया था ED के संबंध में और कहा था कि पिछले आठ वर्षों में तीन हजार छापेमारी ED ने की है और मात्र पॉइंट फाइव परसेंट, दशमलव पांच प्रतिशत ED का कन्विक्शन रेट है। और यह कहने पर मुझे प्रिविलेज का नोटिस मिला। बहुत अच्छी बात है, देश की संसद में अब मुझे ये सारे मामले उठाने का अवसर मिल गया। मैं विशेषाधिकार समिति के सामने इन ED के अधिकारियों को बुलाने के लिए आज ही ये सारे कागजात प्रस्तुत करूँगा कि ED के इन सारे अधिकारियों को बुलाया जाए। विशेषाधिकार संसद की विशेषाधिकार समिति के सामने मैंने जो मामला पार्लियामेंट में उठाया था, उन आरोपों को ये सारे कागजात सौ प्रतिशत, मैं तो कहूँगा सौ प्रतिशत से ज्यादा सिद्ध करते हैं कि ED राजनीतिक दबाव में जबरन झूठा मामला बनाती है, सरकारों को बदनाम करती है, सरकारों के ऊपर झूठे आरोप लगाती है। शराब घोटाला जैसी कोई चीज, उसका कोई सिर पांव है ही नहीं। जिन लोगों के जबरन बयान लेकर ED ने ये सारे मामले बनाए हैं, वो तो न्यायालय के सामने जाकर कह रहे हैं, हुजूर हमें तो मारा जा रहा है, हमारे तो कान के पर्दे फाड़ दिए जा रहे हैं, हमारे परिवार पे दबाव बनाया जा रहा है, हम पे दबाव बनाया जा रहा है और झूठे बयान लिए जा रहे हैं। बहुत अच्छा है। अब देश की, भारत की संसद की, पार्लियामेंट की विशेषाधिकार समिति के सामने जिसने मुझे नोटिस दिया है, ये सारे विषय और मामले मैं रखूँगा और इन सारे अधिकारियों को वहाँ बुलाने के लिए बोलूँगा कि इन सबको बुलाया जाए और पूछा जाए कि हाई कोर्ट से लेके और न्यायालयों में जो इनके खिलाफ शिकायतें की गई हैं, उसके तथ्य, उसकी सच्चाई, उसकी हकीकत क्या है। मुझे इतनी बात कहनी थी। आपका कोई मुद्दा हो, कोई बातचीत हो, कोई सवाल हो तो आप पूछो।
संजय जी, ये जिन लोगों ने पिटीशन लगाई है, क्या वो सभी आरोपी जो हैं आबकारी नीति से जुड़े हुए हैं या अन्य अन्य मामलों में भी हैं?
ये सारे आबकारी नीति के जो बयान लेकर झूठा मामला ED खड़ा कर रही है, ये उससे संबंधित है। ये सारे मामले जो आप लोगों को बताया जाता है, घोटाला घोटाला घोटाला, उस घोटाले में कितना गड़बड़ झाला है, ये सारे बयान इस बात को साबित करते हैं। ये सारे बयान, ये सारी मेडिकल रिपोर्ट, ये हाई कोर्ट की याचिकाएं इस बात को साबित करती है कि घोटाला जैसी कोई बात नहीं। दरअसल गन पॉइंट पे, कान के ऊपर कनपटी पे बंदूक लगाकर ED, हिटलर के गैस चैम्बर में पूछताछ करके ED ये सारा कुछ मामला झूठा और बेबुनियाद बना रहा है।